नमस्कार, इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे rpoc यानी कि retained products of conception के बारे में। और इस टाइम पर एक छोटी सी रिक्वेस्ट मैं आपसे करना चाहूँगा कि इस टाइम पर बिल्कुल भी डरना नहीं है और घबराना नहीं है। आप अकेले व्यक्ति ऐसे नहीं हैं जिनकी ultrasound report में rpoc आया है। बहुत सारे लोगों की रिपोर्ट में rpoc आता है और सभी लोग ठीक भी हो जाते हैं। बस आपको तो ये पता करना है कि आपका जो rpoc है वो कैसे ठीक होगा। तो बिल्कुल भी घबराना नहीं है, इस टाइम पर खुद को अकेला नहीं समझना है, क्योंकि मैं आपको वो सारी बातें बताने जा रहा हूँ इस वीडियो में जिससे आपको rpoc को समझने में आसानी होगी। ये पता कर सकेंगे कि rpoc क्यों आया है आपको, ये जान पाएंगे कि क्या rpoc अपने आप ठीक हो सकता है या नहीं होगा, ये जानने को मिलेगा कि अगर rpoc आप ठीक नहीं कराएंगे तो कौन-कौन सी परेशानियां हो सकती हैं और rpoc को ठीक करने के कौन-कौन से तरीके हमारे पास अवेलेबल हैं। ये सारी बातें हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को बिना किसी देरी के। तो देखिए, सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि ये rpoc आखिर क्या चीज़ होती है। rpoc को इंग्लिश में बोलते हैं retained products of conception. आसान भाषा में, देसी भाषा में बताऊं तो इसका मतलब है कि जो प्रेगनेंसी है वो पूरी तरह से क्लियर नहीं हुई है, बच्चेदानी के अंदर अभी भी बच्चे के हिस्से बचे हुए हैं। इसको और आसान शब्दों में समझाऊं, बताऊं तो ये बच्चेदानी है, ये जो वाइट वाइट चीज़ देख रहे हो ये आप rpoc समझ लो। ये जो rpoc है ये बच्चेदानी में ऐसे बचा हुआ है अंदर। बस आपको इसको कैसे निकालना है इसके बारे में जानकारी जो प्राप्त करनी है वही हम लोग वीडियो में आगे डिस्कस करने वाले हैं। अब बात आती है कि rpoc आखिर आता क्यों है। तो देखिए, rpoc आने की चार मुख्य वजह होती है। पहली वजह तब है जब कोई लड़की या महिला प्रेग्नेंट थी और उन्होंने प्रेगनेंसी ख़त्म करने वाली गोलियों का उपयोग किया, जिसे हम लोग अबॉर्शन किट बोलते हैं, जिसमें पांच गोलियां होती है सामान्यतः। अब इन गोलियों को लेने के बाद अगर पर्याप्त मात्रा में ब्लीडिंग नहीं होती है तब आपको ultrasound में rpoc देखने को मिलता है। दूसरी वजह होती है तब जब आपकी प्रेगनेंसी नेचुरली तरीके से ख़राब हो जाती है, ख़त्म हो जाती है, और जब ब्लीडिंग शुरू होती है तो उसके कुछ टाइम के बाद जब आप ultrasound कराती हैं तब आपको ultrasound में rpoc देखने को मिलता है। तीसरी वजह होती है तब जब मान लो कि जो प्रेगनेंसी है वो नेचुरली तरीके से ख़राब हो गई, ब्लीडिंग आपको ज़्यादा हो रही थी और उस टाइम पर आप सर्जिकली प्रेगनेंसी को रिमूव करवाते हैं, जिसको हम लोग सफाई या फिर डीएनसी करवाना बोलते हैं। या फिर आपको प्रेगनेंसी थी, ज़्यादा दिनों की थी और आपके डॉक्टर ने आपको एडवाइस दी कि आप डीएनसी करनी पड़ेगी, सफाई करनी पड़ेगी, और जब आपकी जो सफाई है वो सही तरीके से नहीं होती है तब आपको ultrasound में rpoc देखने को मिलता है। जो चौथा कारण है वो थोड़ा सा आपको अजीब लगेगा, लेकिन उसकी सच्चाई को जानकर आपको लगेगा कि हाँ ये बात भी हो सकती है। तो जो चौथा कारण है वो ऐसी स्थिति में होता है जब ultrasound करने वाले डॉक्टर को थोड़ा लालच हो जाता है पैसों का, या फिर डॉक्टर गलती से बाय मिस्टेक आपको ultrasound की रिपोर्ट गलत दे देते हैं बनाकर, या फिर जब आपकी सिचुएशन ही आपके अपोजिट चल रही हो, आपकी जब किस्मत ख़राब हो तब ultrasound की रिपोर्ट आपको गलत आती है। अब कुछ लोग बोलेंगे कि यहाँ पर तो ये बिल्कुल गलत बता रहा है, ultrasound की रिपोर्ट कैसे गलत होगी। तो देखिए इसमें कोई दो राय नहीं है, ultrasound की रिपोर्ट गलत आ सकती है। कैसे? क्योंकि आप में से ज़्यादातर लोगों को ये लग रहा होगा कि ultrasound जो मशीन है वो रिपोर्ट बना कर देती है, मतलब कि ultrasound की जो मशीन है वो पेट में देखती होगी, rpoc उसको दिखा होगा तभी rpoc का साइज़ दिया है, ये भी बताया है कि rpoc कहाँ पर है वगैरह वगैरह, जो आपको डिटेल मिलती है। ज़्यादातर लोगों को लगता है कि ये ultrasound की मशीन बना कर देती है, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। जो ultrasound मशीन है वो डॉक्टर के लिए एक गैजेट है, एक यंत्र है जिसकी सहायता से डॉक्टर आपके पेट के अंदर rpoc के लिए देखते हैं कि rpoc है या नहीं है। इसको उदाहरण के तौर पर अगर हम लोग समझें तो मान के चलो कि आप एक अंधेरे कमरे में हैं, ठीक है। अब अंधेरा है कमरे में, आपको कुछ भी नहीं दिख रहा होगा। अब आप बल्ब को ऑन करोगे तो आपको कमरे में सब कुछ दिखाई दे रहा होगा। सेम चीज़ ultrasound में भी है। ultrasound की सहायता से डॉक्टर पेट में देखते हैं कि rpoc है या ब्लड क्लोट है या बच्चेदानी में क्या-क्या चीज़ें दिखाई दे रही हैं। तो यहाँ पर मेरा कहने का मतलब साफ-साफ ये है कि जब आप ultrasound कराने के लिए किसी डॉक्टर के पास जाते हैं तो उन पर पूरा भरोसा कर कर ये आप लोग उन पर भरोसा करते हैं कि जो चीज़ डॉक्टर आपको बताएंगे वो सही बताएंगे। यहाँ पर पूरी बात भरोसे की होती है। लेकिन कुछ अगर आप अनमैरिड हैं या फिर कोई अलग रीज़न, जब किसी डॉक्टर को लालच हो जाता है तो वो आपको गलत ultrasound report बनाकर दे सकते हैं। और ऐसा यूजली तो अनमैरिड कपल्स के साथ में होता है, जहां पर वो अपनी प्रॉब्लम को ना तो किसी को बता सकते हैं, ना किसी फैमिली मेम्बर को, ना ही यार दोस्त को, और ना ही किसी थर्ड पर्सन के साथ वो अपनी प्रॉब्लम को डिस्कस कर सकते हैं। तो सामने वाला जितने पैसे मांगता है कि सफाई करनी पड़ेगी, rpoc इतना इतना ज़्यादा साइज़ में है, बच्चेदानी में इन्फेक्शन हो जाएगा, ये नहीं कराया वो नहीं कराया तो प्रॉब्लम हो जाएगी, तो आपको डरा फुसला कर डीएनसी के लिए आपको मना लेते हैं। तो जो चौथा कारण है उसको आपको समझना ज़्यादा ज़रूरी है अगर आप एक अनमैरिड कपल हैं, अनमैरिड लोग हैं। तो क्यों ना चौथे कारण को हम लोग थोड़ा सा और जान लें। आप पता कैसे करेंगे कि आपकी जो ultrasound report है वो सही है या नहीं है? तो यहाँ पर दो तरीके हैं, कुछ चीज़ें मैं आपको बता दूंगा और जो दूसरा तरीका है वो ये कि जब rpoc आता है तब शरीर में कुछ लक्षण भी दिखाई देते हैं। तो लक्षणों को हम लोग जानेंगे और जो चीज़ें मैंने आपको बतानी है वो हम लोग पहले डिस्कस कर लेते हैं। तो पहली चीज़, जब आप लोग ultrasound कराने के लिए जाएंगे तो आपको ये ध्यान रखना है कि ज़्यादातर जो अनमैरिड लोग होते हैं या जो लोग होते हैं, अगर उन्होंने प्रेगनेंसी ख़त्म करने वाली दवाइयों का उपयोग किया है, मान लो कि आपने किसी किट का उपयोग किसी भी मंथ की पहली तारीख को किया और आप ultrasound कराने के लिए उसी मंथ की छः या सात तारीख को चले गए, तो ऐसी स्थिति में आपको rpoc आएगा ही आएगा। क्यों? क्योंकि जब आप दवाइयों का उपयोग करते हैं या फिर आपका अगर नेचुरली मिसकैरेज होता है तो ऐसी स्थिति में आपको कम से कम फोर्टीन्थ डे तक वेट करना होता है, चौदह दिन तक आपको वेट करना होता है और चौदह दिन पर या चौदह दिन के बाद आपको ultrasound कराना है। अगर टाइम से पहले ultrasound कराएंगे तो आपको rpoc आएगा ही आएगा। दूसरी कंडीशन आपको ये देखनी है कि जब आप लोग ultrasound कराएंगे और उसमें अगर rpoc आया है तो एंडोमेट्रियम लाइनिंग की थिकनेस को आपको देखना है। एंडोमेट्रियम लाइनिंग की थिकनेस क्या होती है? ये जो बच्चेदानी देख रहे हो उसके अंदर वाली जो सतह है उसको एंडोमेट्रियम लाइनिंग बोलते हैं। इसकी जो परत है वो कम से कम 9 मिलीमीटर से ज़्यादा होनी चाहिए। अगर 9 मिलीमीटर से ज़्यादा है तब rpoc आपको आ सकता है। अगर 9 मिलीमीटर या उससे कम है तब rpoc आने के चांस बहुत कम रहते हैं। और तीसरा ये कि जब आपको ultrasound report में rpoc आए तो मेरी आपसे हाथ जोड़कर विनती है कि एक बार यूरिन प्रेगनेंसी टेस्ट कर लो। ऐसा ना हो कि आप ट्रैप में फंस जाओ। अगर आपका यूरिन प्रेगनेंसी टेस्ट नेगेटिव है और सामने से आपको प्रेशर देकर बोल रहे हैं कि आपको सफाई करानी पड़ेगी, डीएनसी करानी पड़ेगी, इतने पैसे लगेंगे, ये लगेगा वो लगेगा, तो आपको बिल्कुल भी नहीं करना है ऐसा। क्यों?
क्योंकि अगर आपका यूरिन प्रेगनेंसी टेस्ट नेगेटिव है तो medicine की हेल्प से आपका चाहे rpoc हो, चाहे ब्लड क्लोट हो, या आपको rpoc ना भी हो और उस टाइम पर अगर आपको ब्लीडिंग हो रही है या कोई भी प्रॉब्लम है, वो सिर्फ दवाइयों की हेल्प से ठीक हो जाएगी। उसमें आपको डीएनसी या सफाई की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। अब बात करें कि rpoc जब ultrasound में है और शरीर में उस टाइम पर कौन-कौन से लक्षण दिखाई देंगे जिससे आप पता कर सकते हैं कि ये जो ultrasound report है ये सही है या नहीं है, तो वो जो पहला लक्षण है वो ब्लीडिंग से जुड़ा हुआ है। मतलब कहने का है कि मान के चलो कि आपने अगर प्रेगनेंसी ख़त्म करने वाली दवाइयों का उपयोग किया था तो ये जो दवाइयाँ हैं इनको लेने का एक सही तरीका होता है। अब यहाँ पर ये मत पूछना कि सही तरीका क्या है, क्योंकि अगर मैं बताऊँगा तो वीडियो पहले ही बहुत लंबी हो चुकी है और बहुत ज़्यादा लंबी और हो जाएगी। तो यूट्यूब पर ऐसे सर्च करके इस वीडियो को देख लेना, सब कुछ मैंने अच्छे से बताया है। जब आप लोग सही तरीके से इन किट का उपयोग करते हैं और किट, किट जो है वो ब्रांडेड कंपनी की है, तो ये जो ब्लीडिंग है ये कम से कम पाँच दिन से लेके दस दिन तक चलती है। इसे हम लोग नॉर्मल ब्लीडिंग पैटर्न बोलते हैं। लेकिन अगर आपको जो ब्लीडिंग है वो मान के चलो कि आपको एक दो दिन तक ब्लीडिंग हुई और फिर उसके बाद एक दो दिन रुक गई और दोबारा से अगर आपको ब्लीडिंग शुरू हो जाती है, या फिर अगर आपको पाँच दिन से कम ब्लीडिंग होती है या दस दिन से ज़्यादा दिन हो गए हैं आपको ब्लीडिंग होते हुए, तो ये एक एबनॉर्मल ब्लीडिंग पैटर्न है। ऐसी स्थिति में आपको rpoc आने के जो संभावना है वो इंक्रीज हो जाती है। तो लक्षण है वो ये है कि अगर मान लो कि आपने किट का उपयोग किया, आपको ब्लीडिंग स्टार्ट हो गई, लेकिन सात दिन से ज़्यादा हो चुके हैं और प्रेगनेंसी के जो लक्षण हैं वो शरीर में अभी भी बने हुए हैं, जैसे कि ब्रेस्ट टेंडरनेस, उल्टी जी कच्चा होना, पेट में दर्द रहना, कमर में दर्द होना, मुंह का टेस्ट बदला बदला सा रहना, सिर भारी भारी सा रहना, घबराहट, बेचैनी होना, जो प्रेगनेंसी के मुख्य लक्षण हैं अगर वो कम नहीं हुए हैं, वैसे ही बने हुए हैं जैसा आपने दवाइयाँ खाने से पहले महसूस किए थे, तो ये rpoc होने के लक्षणों में से एक लक्षण है। अगला जो लक्षण है वो ये कि अगर आपके पेट में दर्द बना हुआ है और उस टाइम पर अगर आप दर्द कम करने वाली दवाइयाँ, जो पेन किलर दवाइयाँ हैं, अगर वो खा भी रही हैं और उससे भी दर्द अगर कंट्रोल नहीं हो रहा है, तो ये rpoc होने का लक्षण माना जाता है। इसके अलावा अगर प्राइवेट पार्ट से मरे हुए चूहे या मछली जैसी स्मेल आ रही है तो ये भी rpoc का साइन है। इसके अलावा अगर आपको 101 डिग्री फ़ारेनहाइट से ज़्यादा बुखार आ रहा है तो ये भी rpoc होने का साइन है। तो ये कुछ मुख्य लक्षण हैं जिनके आधार पर आप ये पता कर सकते हैं कि जो आपकी ultrasound report है rpoc जिसमें आया है वो रिपोर्ट सही है या नहीं। अब आगे बात करें कि rpoc क्या अपने आप ठीक हो सकता है, तो हाँ बेशक हो सकता है, उसमें कोई दो राय है ही नहीं।
ऐसी स्थिति में rpoc अपने आप ठीक हो सकता है जब आपने सही तरीके से किट का उपयोग किया हो और आपने जो ultrasound है बहुत जल्दी करा लिया हो। कहने का मतलब ये है कि आपने दवाई एक तारीख को खाई और आप चार पाँच तारीख को जाकर ultrasound कराए हैं। दवाई तो आपने सही तरीके से खाई, अच्छी कंपनी की भी खाई, लेकिन आपने ultrasound जल्दी करा लिया। तो ऐसी स्थिति में आपको बिल्कुल रिलैक्स होना है, बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत है ही नहीं है आपको। क्यों? क्योंकि चौदह दिन के बाद अगर आप लोग दोबारा से ultrasound कराएंगी तो ultrasound बिल्कुल नॉर्मल आएगा, एक परसेंट भी आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन प्रॉब्लम तब होगी जब आप अगर किट को गलत तरीके से खाए हैं और चौदह दिन के बाद अगर ultrasound की रिपोर्ट में rpoc आया है, तब ये प्रॉब्लम का साइन है। अब बात आती है कि rpoc अगर हम लोग ठीक ना कराएं तो क्या-क्या प्रॉब्लम हो सकती है, ये भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो देखो, अगर आप लोग rpoc ठीक नहीं कराते हैं तो इन्फेक्शन होने के चांस सबसे ज़्यादा रहते हैं। प्राइवेट पार्ट से मरे हुए चूहे या मछली जैसी स्मेल आ सकती है, तेज़ बुखार हो सकता है, पेट में दर्द हो सकता है, या हो सकता है कि जो ब्लीडिंग है बहुत लंबे टाइम तक चलती रहे जिससे शरीर में खून की कमी हो जाए। या कुछ केसेस में हम लोग ये भी देखते हैं कि बहुत ज़्यादा वीकनेस होने से या बहुत ज़्यादा खून की कमी होने से पेशेंट बेहोश हो जाता है। ऐसी स्थिति में हॉस्पिटल में एडमिट करना पड़ता है और ये स्थिति उन लोगों के लिए बहुत ख़तरनाक है जो कि अनमैरिड हैं, चोरी छिपे से जिन्होंने किट का उपयोग किया था। अगर ऐसी स्थिति में आप बेहोश हो जाते हैं तो हॉस्पिटल में जाकर सब कुछ पता लग जाता है, उसमें कोई दो राय नहीं है। दूसरी बात ये कि rpoc को अगर आप लोग ठीक नहीं कराते हैं तो पहली बात तो पीरियड्स नहीं आएंगे जब तक rpoc ठीक नहीं होता है। और दूसरा जो नुकसान rpoc का ज़्यादा टाइम तक शरीर में रहने से होता है वो ये कि अंडेदानी में रसोली हो जाती है। अब ये जो रसोली है इस वजह से क्या होता है कि पीरियड्स में इरेगुलरिटी आ जाती है। मान लो कि बहुत टाइम हो चुका है आपने rpoc को क्लियर नहीं कराया और उसके बाद फिर आप जाकर rpoc का treatment लेते हैं। जो treatment है वो हम लोग आगे डिस्कस करेंगे, लेकिन आप जब treatment लेते हैं rpoc अगर ठीक भी हो जाता है तो ये जो अंडेदानी में रसोली हुई है इसकी वजह से आने वाले जो पीरियड्स हैं उसमें इरेगुलरिटी आ जाती है, मतलब कि फिर जो पीरियड्स हैं वो सही टाइम से नहीं आते हैं और ये कहीं ना कहीं आगे जाकर जब प्रेगनेंसी कंसीव करने का आप लोग ट्राई करेंगे, मतलब कि जो फ्यूचर प्रेगनेंसी है उस पर प्रभाव डालती है। तो टाइम रहते आपको rpoc को क्लियर कराना ज़रूरी होता है। कुछ लोग ये भी बोलते हैं कि सर rpoc आया है ultrasound में तो क्या बच्चा दोबारा बड़ा हो सकता है, मतलब कि बच्चा पैदा तो नहीं हो जाएगा। तो rpoc अगर है ultrasound में तो बच्चा पैदा नहीं हो सकता है। क्यों? क्योंकि पहली गोली से प्रेगनेंसी की ग्रोथ रुक जाती है। और जैसा मैंने आपको बताया कि rpoc का मतलब है कि प्रेगनेंसी के जो हिस्से हैं वो बच्चेदानी में फंसे हुए हैं, तो इन हिस्सों से बच्चा पैदा नहीं हो सकता है। अब बात आती है कि rpoc का इलाज कौन-कौन से तरीकों से होता है। तो जो तरीके हैं वो तीन रहते हैं। तो जो पहला तरीका है वो नेचुरल तरीका है, उसमें आपको कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं है। मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया कि अगर आपने सही तरीके से किट का उपयोग किया है और अगर ultrasound जल्दी कराया है तो फोर्टीन्थ डे के बाद आपको ultrasound कराना है, उसमें आपको rpoc नहीं आएगा। तो ये पहला तरीका था नेचुरली। जो दूसरा तरीका है उसमें क्या है कि मान के चलो आपने जो किट है गलत तरीके से उपयोग करी और ultrasound आपने फोर्टीन्थ डे के बाद कराया, उसमें आपको rpoc आया, ठीक है। अब rpoc का जो साइज़ है वो हमें लग रहा है कि ये दवाइयों की हेल्प से निकल जाएगा, या फिर मान के चलो कि आपको नेचुरली मिसकैरेज हुआ या आपने सफाई कराई, उसमें अगर कोई प्रोडक्ट रह गया और हमें लगता है कि ये जो प्रोडक्ट है ये दवाइयों की सहायता से निकल जाएगा, तो ऐसे में जो आप प्रेगनेंसी ख़त्म करने वाली दवाइयाँ जो आपने उपयोग करी थी उसकी या तो चार गोलियाँ आप लोग ले सकते हैं, या फिर अगर बच्चेदानी का मुंह बंद है तो पहली गोली को उपयोग करने के बाद बची हुई जो ये चार गोलियां हैं ये आपकी कंडीशन पर डिपेंड करता है कि आपको कैसे उपयोग करनी है। यहाँ पर कहने का मतलब ये है कि आप किट को दोबारा से उपयोग कर सकते हैं, या तो पांच गोलियां आप लोग ले सकते हो या चार गोलियां ले सकते हो, वो आपकी कंडीशन पर डिपेंड करेगा कि कौन सी कंडीशन पर आपको कितनी दवाई लेनी है। जो तीसरी कंडीशन है वो ऐसी परिस्थिति है जहां पर पेशेंट दोबारा से ना तो दवाई ले सकता है और ना ही नेचुरली प्रेगनेंसी क्लियर होने का वेट कर सकता है। ये स्थिति तब उत्पन्न होती है जब पेशेंट को बहुत तेज़ दर्द हो रहा है, बहुत तेज़ ब्लीडिंग हो रही है या पेशेंट को जान का खतरा है। ऐसी स्थिति में इमीडिएटली सफाई करनी पड़ती है, जिसे हम लोग सर्जिकल अबॉर्शन या फिर डीएनसी बोलते हैं। तो ये थे वो तीन तरीके जिनसे आप rpoc क्लियर कर सकते हैं। लेकिन वीडियो के शुरुआत में मैंने जैसा आपको बताया कि आपको बिल्कुल भी डरना नहीं है, घबराना नहीं है, दिमाग से काम लेना है। हो सकता है कि सामने वाला आपको डराने की कोशिश कर रहा हो, उनका खुद का लालच हो सकता है। क्यों? क्योंकि जो डीएनसी है या जो सफाई होती है उसमें खर्चा ज़्यादा होता है, आप लोग ज़्यादा पेमेंट करते हैं और जो सामने वाला पर्सन है उनको पैसे ज़्यादा बनते हैं।
लेकिन अगर ये काम दवाइयों से हो जाता है तो उसमें दवाइयों को कितना खर्चा आएगा, चार सौ पाँच सौ रुपये आएगा मैक्सिमम, हज़ार रुपये लगा के चलो। लेकिन दूसरी तरफ अगर जो सफाई है जब वो होती है तब सामने वाला आपसे छः हज़ार, दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार जो भी मांगेगा वो आपको देना पड़ेगा। तो वही मैंने आपको बोला कि इस टाइम पर घबराना ना, डरना मत, दिमाग से काम लेना। सारी बातों को जो मैंने आपको बताया वीडियो में, उन सारी बातों को आपको समझना है। लेकिन अगर आपको फिर भी समझ में नहीं आ रहा कि क्या करूं, आप अकेले पड़ गए हैं, तो इस टाइम पर बिल्कुल भी मत घबराना। अपने नियरेस्ट कोई भी डॉक्टर के पास विजिट कर लेना जिनके पास सिर्फ दवाइयों का काम हो और जिनको प्रॉपर नॉलेज हो। ऐसा नहीं कि किसी लोकल डॉक्टर के पास चले जाओ, किसी क्वालिफाइड डॉक्टर के पास विजिट करना है जिनके पास सिर्फ दवाइयों का काम हो। याद रखना, दवाइयों का काम, सर्जरी का काम नहीं होना चाहिए। कहीं ऐसा ना हो कि आप किसी डॉक्टर के पास चले जाओ जो सफाई करते हो, उनके पास नहीं जाना है। दवाइयों वाले डॉक्टर के पास जाना है जिनके पास सिर्फ दवाइयों का काम है, जो सर्जरी नहीं करते हों। वो आपको बेटर गाइड करेंगे और उस टाइम पर उनके मन में लालच भी नहीं होगा कि वो आपकी सफाई करेंगे। और अगर वो डॉक्टर बोलते हैं कि इस टाइम पर सफाई करनी ज़रूरी है तो सफाई करा लो तुरंत, और अगर वो बोलते हैं कि medicine से आप ट्राई कर सकते हो या वेट कर सकते हो, तो फिर आप उनके उस ऑप्शन पर अपनी कंडीशन के हिसाब से विचार कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ इस वीडियो में दी गई जानकारी आप लोगों के लिए काफ़ी यूज़फुल और बेनिफिट रही होगी। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए stay healthy, stay fit. Thanks for watching this video.